कि आज आपकी वैकेंसी आ जाती है तो और ये बोल देते हैं कि हम चुनाव से पहले ही आपका एग्जाम करवाएंगे एक महीने में। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखो कि आप में से कितने लोग दोस्तों कैसे हैं आप सब।
हेलो तैयार।
RAM JI KI PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपके मन में बहुत सारे प्रश्न UP POLICE Constable की आगामी नई भर्ती के बारे में आ रहे होंगे। पिछले 10 से 12 दिन या 15 दिन से आप लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं, लगातार मुझे मेल कर रहे हैं। अभी भी मुझे मेल आया है जस्ट ये वीडियो बनाने से पहले भी कि सर इसके बारे में कुछ बताइए, हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। क्योंकि आपको पता है कि अक्टूबर में योगी जी ने इस भर्ती की घोषणा की थी कि जल्दी ही 26,744 पदों पर आपकी कांस्टेबल भर्ती देखने को मिलेगी और उसके बाद एक रैली में भी उन्होंने ये बात कही थी कि आपको जल्दी ही वैकेंसी देखने को मिलेगी। अब हम लोगों को भी बहुत दिन से ये आ, मतलब बात चल रही है, पता थी कि भर्ती आनी है आनी है और मतलब जानकारी ये मिल रही थी कि ये भर्ती हमको अक्टूबर नवंबर में, अक्टूबर के बाद और नवंबर के स्टार्टिंग में देखने को मिल सकती है, परंतु अभी तक ये भर्ती नहीं आई है। तो इस भर्ती को लेके आप में से बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं और बार-बार पूछते रहते हैं कि सर भर्ती कब आएगी, कब आएगी, कब आएगी। अभी कुछ दिन पहले भी आप में से बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि सर एज रिलैक्सेशन को लेकर के एक ट्विटर कैंपेन है, उसमें आप अपना मतलब योगदान दीजिए और हमको सपोर्ट कीजिए। तो देखो, यूट्यूब पे अगर कोई भी टीचर होता है तो वह टीचर सभी के लिए समान भाव रखते हुए सपोर्ट करता है। आप लोग जैसे चाहोगे वैसे ही आप लोगों के लिए एक टीचर करने को तैयार रहता है, यदि आपका इसमें हित है। और आप सबको पता है कि सन 2018 में उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ नाम से एक भर्ती आई थी, इतने पदों पर भर्ती आई थी, जिसमें अभी तक पीएससी वालों को भी I think joining अभी नहीं मिली है। और उसके बाद लगभग लगभग नहीं, 3 साल तो पूरे हो ही चुके हैं, 3 साल से अधिक का समय चालू हो गया है, अब तक कोई भी भर्ती नहीं आई है। जबकि एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जनरल कैटेगरी की जो एज है वो 18 से 22 साल है, मात्र 18 से 22 साल है। यानी कि जब तक बच्चे को होश आए, ठीक है, जनरल कैटेगरी का खासकर बच्चा है, अगर उसको होश आए तो उसकी उसकी वो आयु सीमा निकल चुकी होती है। और अगर मानो कि 19 साल में जाके उसको होश आए तो फिर भी 3 साल उसके पास बचते हैं। तो बच्चे दो दो ढाई ढाई तीन तीन साल से वैकेंसीज का वेट कर रहे हैं, पर अभी भी कोई वैकेंसी देखने को नहीं मिल रही है। ऐसा नहीं है कि भर्ती बोर्ड के पास पदों का ब्यौरा नहीं है, आप अखबारों में भी चीज़ों को पढ़ते रहते हैं, समझते रहते हैं कि ये जो आपकी भर्ती है इसका जो प्रस्ताव है वो शासन को भेजा जा चुका है और शासन से भी ये चीज़ मंजूर हो चुकी है, बस नोटिफिकेशन आने की देर है। और नोटिफिकेशन कब तक आएगा इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा एक डिस्कशन कर लेते हैं। साथ में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, आयु सीमा में छूट से संबंधित बहुत मुद्दा गरमाया हुआ है। साथ में अभी आपको क्या करना है और क्या नहीं। और एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है बीच-बीच में कि सर वैकेंसीज अभी छब्बीस हज़ार सात सौ चवालीस है, क्या ये वैकेंसी अभी बढ़ सकती है नहीं है? तो इनके बारे में मैं आपको सबसे पहले एक बात बताता हूं। देखो भर्ती कब तक, अभी आप लोगों को आ, मैंने पहले ही बताया था कि पिछली एसआई वाली वीडियोस में अगर आपने देखी हो, शायद नहीं देखी हो तो बता देता हूं कि आपके जनवरी के प्रथम सप्ताह से आपकी आचार संहिता लग जाएगी। आचार संहिता का मतलब ये होता है कि जो निर्वाचन आयोग होता है, सीधे सीधे मतलब बता देता हूं, निर्वाचन जो आयोग होता है वह आयोग आगामी चुनावों की घोषणा जिस दिन कर देता है उस दिन से ही आचार संहिता लग जाती है। और आचार संहिता लगने के बाद कोई भी नया कार्य नहीं होता है, कोई भी नया कार्य शुरू नहीं होता है और ना ही वह किया जाता है। अगर कोई चीज़ पुरानी कार्यान्वयन में चल रही है, कोई चीज़ चल रही है, जैसे कहीं पे गड्ढा खुदाई का काम चल रहा है तो चलता रहेगा, पर नए गड्ढा खुदाई का टेंडर नहीं निकलेगा। अगर कोई भर्ती चल रही है तो वह चलती रहेगी, नई भर्ती का विज्ञापन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। और आपको पता है कि सरकार की बहुत बुरी तरह से सिरदर्दी हो रही है किस चीज़ के लिए। पहले टेट का एग्जाम कैंसिल हो गया, यूपीएसआई का एग्जाम करवाया, पर यूपीएसआई में धांधली की बात बहुत ज़बरदस्त लेवल पे चल रही है और अभी तक दो याचिकाएं उसमें पड़ चुकी हैं। अब देखो उसका तो क्या होना है। अब देखो क्या है, भर्ती बोर्ड के पास प्रस्ताव, जहां तक जो जानकारी है कि भर्ती बोर्ड के पास प्रस्ताव आया आ चुका है और नोटिफिकेशन आने की देर है। अब भर्ती बोर्ड इतना तो निश्चित है कि वैकेंसी आनी है, ये बात तो है कि वैकेंसी आनी है, पर अभी देखो अगर आपको कोई कह रहा हो कि इस दिन तक आ जाएगी, इस तारीख तक आ जाएगी, तो ये सब निराधार बातें हैं, किसी के पास भी सफिशिएंट डेटा नहीं है। अब आप एक चीज का अंदाजा लगा सकते हैं, यदि जनवरी के प्रथम सप्ताह में आपकी आचार संहिता लग जाएगी तो आज क्या तारीख है, I think आज 20 दिसंबर है ना, आज 20 दिसंबर है और लगभग आपके पास 15 दिन शेष है। तो जहां तक मुझे उम्मीद है, जहां तक मैं अनुमान लगा पा रहा हूं, आपकी दिसंबर के अंतिम में, है ना, दिसंबर के अंतिम की तरफ धीरे धीरे पढ़ रहे हैं, तो दिसंबर के अंतिम तक आपको यह नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। और बस आपको बिल्कुल भी इसके लिए परेशान होना नहीं है। अब देखो रोज रोज आप यूट्यूब पे आओ, अलग अलग लोगों की वीडियोस चेकआउट करो कि वैकेंसी कब आएगी, कब आएगी, कब आएगी। आपको इतना निश्चित होना चाहिए कि वैकेंसी तो आनी है और बहुत जल्द आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो आपको परेशान होने की बजाय आपको क्या करना चाहिए, अब आपको देखो क्या करना चाहिए और क्या नहीं, तो क्या नहीं करना चाहिए तो यूट्यूब की माथा पच्ची से दूर रहो, ठीक है। यूट्यूब की जगह जगह कोई भी ऑथेंटिक सोर्स आप पकड़ लो, चाहे आप मुझे देख सकते हो या किस कोई भी टीचर जिसको आप जेन्युइन मानते हो, केवल उन्हीं पे आप डिपेंडेंट रहो और उन्हीं की एक वीडियो देखो। जगह जगह वीडियो देखते फिरोगे तो दिमाग आपका खराब होगा और फिर आ, मतलब एक दूसरे टीचर्स के कमेंट में आप गाली गलौज करते फिरते हो, भाई तुम्हारा तो यही काम है, यही काम है। जबकि मैं आपको बता दूं कि मैंने पिछले अब 20 दिन से 25 दिन से कोई भी अपडेट UP POLICE Constable पे नहीं दिया है, क्योंकि कोई जानकारी उस तरह की प्रामाणिक निकल के नहीं आ रही थी। अभी कुछ जानकारी हमारी पास मतलब आई निकल के, थोड़ी जानकारी का इसका पता किया तो, और दूसरी बात उधर से आपके कमेंट भी बहुत ज़्यादा आ रहे थे, तो इसलिए वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया था। अब क्या आपको करना है, देखो अब आप में से मैक्सिमम लोग इस चीज़ को ढूंढ रहे हैं कि भर्ती कब आएगी, भर्ती कब आएगी, भर्ती कब आएगी, बट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है उस चीज़ पे आप में से कोई भी ध्यान नहीं दे रहा, वो है पढ़ाई। मान लियो चलो आज आपकी वैकेंसी आ जाती है, मान लिया कि आज आपकी वैकेंसी आ जाती है तो और ये बोल देते हैं कि हम चुनाव से पहले ही आपका एग्जाम करवाएंगे एक महीने में, तो आप इस चीज को ध्यान रखो कि आप में से कितने लोग तैयार हैं, कितने लोग तैयार हैं। कोई भी नहीं, मुश्किल से कुछ परसेंट ही बच्चे होंगे जो अपनी तैयारी को पुख्ता करके बैठे हैं, बाकी तो ऐसे ही मतलब टाइम पास कर रहे हैं। तो आपको क्या काम करना है, आपको अपनी पढ़ाई पर भी बहुत ध्यान देना है, क्योंकि अब एक चीज आप सुन लो, इकतालीस हजार समथिंग, इकतालीस हजार समथिंग थी प्लस वो हो चुकी भर्ती, उनचास पांच सौ अड़सठ हो चुकी है भर्ती, और इधर छब्बीस सात सौ चवालीस ये भर्ती। अब देखो कितना बड़ा योग है। तो आप अब इसके बाद ये भर्ती जब आ जाएगी तो इस भर्ती के बाद आपको शायद ही जल्दी वैकेंसी देखने को मिले, आपको बहुत लंबा टाइम बीत जाएगा और तब तक आप ओवर एज हो चुके होंगे। तो अब ये हमारे पास मौका है, इस मौके को आपको क्या काम करना चाहिए, इस मौके को आपको बहुत अच्छे तरीके से यूज करना चाहिए। पढ़ाई में सबसे पहले आपको क्या काम करना है, अब मैं भी आपको अपडेट करना शुरू करूंगा। सबसे पहले आपको अपने सिलेबस पे ध्यान देना है कि आपका सिलेबस क्या है, आपका सिलेबस क्या है, और वो सिलेबस आप अपनी कॉपी में लिख करके या प्रिंट आउट निकलवा के कुछ भी करवा के अपनी टेबल के सामने दीवारों पर चिपका दीजिए, जिससे आपको ये आइडिया रहे कि भाई मेरे सिलेबस में ये चीज़ है, मेरे को ये ये पढ़ना है। उसके बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की तरफ जाइए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की तरफ जाकर आपको यह पता लग जाएगा कि किस टॉपिक से किस लेवल के क्वेश्चन बन रहे हैं, किस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं, उन चीजों को देखिए। और उसके बाद आप अपनी बुक लिस्ट को क्या कीजिए, अपनी बुक लिस्ट को, मैं भी इसी श्रेणी से आपको सब चीजें बताऊंगा, समझाऊंगा। आप RAM JI KI PATHSHALA की उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। अब वो वीडियोस आपके पास आनी शुरू हो जाएंगी, आप बिल्कुल भी चिंता न कीजिए। साथ में उसके बाद अब आप, आपको क्या रहता है कि भर्ती आ गई, पेड कोर्स खरीद लो, ठीक है। अब उन पेड कोर्सेज का भी फल तब तक नहीं मिलेगा जब तक आप खुद अवेयर नहीं होंगे। आप पाँच सात दस दिन वीडियोस देखेंगे, फिर कोर्स को भी छोड़ देंगे और फिर अपना आप ही पढ़ने लगेंगे, तो आपके पाँच सौ, सात सौ या हज़ार रुपये बिल्कुल कूड़े में चले जाएंगे। तो हज़ार रुपये बहुत होते हैं भाई, सोच समझ के चीज़ों को आपको करना चाहिए। तो प्रीवियस, पहले सिलेबस देखो, प्रीवियस ईयर देखो, उसके बाद अपनी बुक लिस्ट डिसाइड करो, आप, आप लोग पढ़ना शुरू करो। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, RAM JI KI PATHSHALA Hindi और जीएस आपको पढ़ाता है, तो आप RAM JI KI PATHSHALA पर ट्रस्ट कर सकते हैं शुरू से लेकर आखिरी तक। मोटिवेशन हो, स्ट्रेटेजी हो, बुक लिस्ट हो, पढ़ाना हो, पढ़ना हो, सब चीज में RAM JI KI PATHSHALA आपका पूर्ण समर्थन करेगा। तो आप RAM JI KI PATHSHALA channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिए और Telegram में लिंक दे दूंगा, वहां पर जाकर Telegram को भी ज्वाइन कर लीजिए, जिससे अगर कोई इंपॉर्टेंट पीडीएफ क्वेश्चन रिलेटेड होगी तो मैं आपको वहां पर प्रेषित कर दूंगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, अभी आपको पढ़ाई करनी है। साथ में क्या वैकेंसी बढ़ सकती है, तो बहुत लेस चांसेस हैं कि आपकी वैकेंसीज बढ़ सकती हैं, क्योंकि आपको पता है अभी इससे पहले ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, है ना, लगभग नब्बे इक्यानवे हज़ार आपकी भर्ती हो चुकी है और अभी इससे ज़्यादा भर्तियों का डेटा नहीं है। मतलब बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वैकेंसी आपकी नहीं बढ़ने वाली है। अब आयु सीमा के बारे में बात कर लेते हैं। देखो, आयु सीमा के बारे को लेकर के बहुत सारे बच्चे असमंजस में हैं, बहुत सारे बच्चे टेंशन में हैं कि सर वैकेंसी कब आएगी, कब आएगी, कब आएगी। मैं अभी 10 दिन बाद, मैं अभी 20 दिन बाद, मैं अभी एक महीना बाद ओवर एज हो जाऊंगा तो मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो देखो, इस समस्या का समाधान क्या चीज़ है? इस समस्या का समाधान तो यह है कि भर्ती शीघ्र आए और आने भी वाली है, आपको दिक्कत करने की ज़रूरत नहीं है। साथ में अभी ट्विटर कैंपेन भी हुआ था, उसका कोई हल शायद अभी नहीं निकला है, ठीक है। और मतलब ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले पाँच साल की छूट की मांग कर रहे हैं। अब देखो विज्ञापन में क्या होता है। अब जो चांसेस हैं वो फिफ्टी फिफ्टी है कि शासन और सरकार और भर्ती बोर्ड दो साल का छूट देता है कि नहीं देता है, बाकी अब निर्भर करता है नोटिफिकेशन आने पर। तो आप लोग इन चीज़ों के लिए बिल्कुल भी परेशान ना हो और अगर कहीं पे आवाज़ उठ रही है तो आवाज़ उसको उठाइए, बट सबसे इंपॉर्टेंट है आप लोग अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, ठीक है। अभी भर्ती बोर्ड जो है वो एसआई एएसआई की प्रक्रिया में उलझा हुआ है। अभी संभवतः जो एसआई वाला है उसमें फाइनल आंसर की देके और रिजल्ट देने के बाद आप, मुझे लगता है फिर उसके बाद आपको आपकी वैकेंसी का विज्ञापन देखने के लिए मिल जाएगा। तो यही सारी अपडेट मुझे आपको देनी थी, और भी अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी, इसलिए चैनल को जरूर आप ज्वाइन कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिए। मैक्सिमम इस वीडियो को आप शेयर कीजिए, जिससे सभी का जो भ्रम है, संदेह है, वह सब दूर हो जाए। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे राम जी की पाठशाला। मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।